नमस्कार दोस्तों, welcome to knowledge ABC. मैं हूं निखिल। Class 9 Science का हम लोग आज से नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है work and energy. और इस वाले पार्ट में हम लोग इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन लेंगे, इसमें क्या-क्या पढ़ना है वो हम लोग सारे टॉपिक्स को जानेंगे और उसमें फिर इसके बाद डिटेल में हम लोग वर्क क्या होता है और डेली लाइफ और रियल में जो साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन होता है वर्क का, तो उसको दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है वो सब चीज़ हम लोग इसमें समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। तो हम लोग सबसे पहले समझते हैं कि इस चैप्टर में हम लोग को पढ़ना क्या-क्या है, कौन-कौन से टॉपिक को इसमें हम लोग को पढ़ना है। ओके, तो सबसे पहला इसमें आएगा कि वर्क क्या होता है। ठीक है, तो जो हम लोग वर्क जो डेली लाइफ करते हैं वो वर्क और जो साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन होता है वर्क का, उस दोनों में डिफरेंस होता है, जो कि मैं इसी चैप्टर में इसी पार्ट में बताऊंगा और आगे इसमें आएगा। पहले हम लोग सबका क्या-क्या पढ़ना है वो हम लोग देख रहे हैं। तो सबसे पहले इसमें हम लोग को वर्क क्या होता है वो हम लोग को देखना है। फिर इसका scientific explanation of work, कोई भी वर्क का साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन क्या होता है। कोई भी अगर हम लोग कोई काम कर रहे हैं, खेल रहे हैं, कूद रहे हैं, तो सब तो वर्क में आ जाता है, पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, सब कुछ, लेकिन सब कुछ साइंटिफिकली नहीं आता है वर्क के डेफिनेशन के अंतर्गत। ठीक है, तो वो हम लोग डिफरेंस इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं और साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन क्या कहता है वर्क का वो भी हम लोग इसमें जानेंगे। Work done by a constant force, किसी कांस्टेंट फोर्स के द्वारा कोई अगर वर्क डन हो रहा है तो वो क्या होता है, उसमें क्या उसका एक्सप्लेनेशन है वो भी हम लोग इसमें जानेंगे। उसका एनर्जी क्या होती है, तो एनर्जी के बारे में हम लोग डिफाइन करेंगे, उसका एनर्जी को समझेंगे। ठीक है, उसके बाद फॉर्म्स ऑफ एनर्जी, एनर्जी के कितने फॉर्म्स होते हैं उसके बारे में हम लोग बस इंट्रोडक्शन के नाम पे खाली क्या क्या फॉर्म होता है वो सब चीज हम लोग इसमें जानेंगे। फिर उसमें आता है दो इंपॉर्टेंट, इसमें हम लोग को एनर्जी पढ़नी है, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी। इस दोनों को डिटेल पढ़ेंगे। इस पे इसका जो एक्सप्रेशन होता है, इसका जो फॉर्मूला होता है वो हम लोग दोनों को निकालेंगे। फिर potential energy due to height, height के पे जाने पे थोड़ा पोटेंशियल एनर्जी बढ़ जाती है। ठीक है, तो वो कैसे होता है, उसका क्या कैलकुलेशन होता है वो भी चीज इसमें हम लोग जानेंगे। फिर conserve conversion of energy from one form to another form, जैसे हम लोग फॉर्म्स ऑफ एनर्जी पढ़े थे, उसका वन फॉर्म ऑफ एनर्जी के से दूसरे फॉर्म में जब चेंज होता है तो वो कैसे चेंज होता है और क्यों चेंज होता है, तो इसके बारे में हम लोग जानेंगे कि सभी एनर्जी जितने फॉर्म है वो एक दूसरे में चेंज हो सकते हैं, तो वही चीज इसमें हम लोग समझे वाले इस वाले पार्ट में हम लोग समझेंगे। उसके बाद law of conservation of energy, ठीक है, आप लोगों ने सुना होगा energy can neither be created not be destroyed, तो वही वाला कंसेप्ट इसमें आ जाता है, law of conservation of energy. इसको साइंटिफिकली तरीके से जो हम लोग के सिलेबस में उस तरीके से हम लोग इसको समझने वाले हैं, साथ साथ इसका डेफिनेशन के साथ पूरा कंसेप्ट को क्लियर करेंगे। उसका rate of doing work, rate of doing work क्या हो जाए, पावर को कहते हैं। ठीक है, तो हम लोग वर्क पढ़ लिए, एनर्जी पढ़ ली, उसका हम लोग उसमें पावर भी पढ़ेंगे। पावर का कंसेप्ट क्या होता है, कोई भी चीज़ एनर्जेटिक क्यों होती है, कोई भी चीज़ पावरफुल क्यों होती है, तो उस दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है ये सब जानेंगे। पावर का फॉर्मूला क्या होता है, डेफिनेशन क्या होता है, साथ साथ उसका यूनिट क्या होता है, कुछ एग्जांपल्स भी बनाएंगे, तो ये सारा चीज़ इसमें हम लोग जानेंगे। उसका कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी, तो घर में जो इलेक्ट्रिक मीटर होता है तो उसमें जो यूनिट आते हैं, दस यूनिट उठा, बीस यूनिट उठा, तो उसका क्या होता है, उसका क्या कैलकुलेशन होता है, वो चीज़ भी हम लोग इसमें समझने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। तो सबसे पहले समझते हैं वर्क क्या होता है, ठीक है। तो हम लोग जो work day to day life में होता है, जो भी काम करते हैं, जैसे कोई भी बॉडी है, मतलब कोई भी इंसान है, कोई भी आदमी है, तो वो कुछ ना कुछ काम कर रहा है, जैसे वो प्लेइंग कर रहा है, वो पढ़ रहा है, वो लिख रहा है, तो कुछ ना कुछ तो वर्क कर ही रहा है। अब इस वर्क जो है, ये वर्क जो हम लोग डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, जो हम लोग देखते हैं, जो हम लोग डेली लाइफ में इस्तेमाल करते हैं, जैसे कोई मिट्टी खोद रहा है, ठीक है, तो वो भी एक वर्क है। कोई ईंटा को लेके छत पे चढ़ा रहा है, वो भी वर्क है। कोई कुछ नहीं कर रहा है, कोई आप है, जैसे आप किताब को बैठ के पढ़ रहे हैं, आप पाँच घंटे तक लगातार किताब पढ़ रहे हैं, तो वो भी वर्क के अंदर में आ जाता है। लेकिन साइंटिफिक डेफिनेशन इसका कुछ अलग होता है, ठीक है। तो हम लोग समझते हैं पहले डेली ऑफ ऑफ एग्जाम्पल से समझते हैं कि वर्क हम लोग डेली लाइफ में किसको कहते हैं। जैसे कि आप किताब पढ़ रहे हैं, पाँच घंटे तक लगातार पढ़ रहे हैं, दो घंटे तक लगातार पढ़ गए, तो इसको भी वर्क कहेंगे, जिसके हम डेली लाइफ का एग्जाम्पल बता रहे हैं। उसका अगर आप पाँच मिनट के लिए टहल रहे हैं कहीं, ठीक है, आप कहीं टहलने के जा रहे हैं या फिर कहीं पे भी एक जगह पे खड़े ही हैं, ठीक है, या विंडो खोल के आप अपने बाहर का सीनरी देख रहे हैं, तो ये सब भी वर्क में आ जाता है। आप कुछ ना कुछ तो कर ही रहे हैं, और ये कुछ ना कुछ करने का कुछ भी अगर कोई भी व्यक्ति करता है तो वो एक तरह का वर्क होता है, ठीक है। उसका बाद आप देखिए, आप कुछ नहीं कीजिए, आप चुपचाप एक जगह खड़े रहिए, ठीक है, और आधे घंटे तक खड़े रहिए और अटेंशन पोजीशन में है और कुछ भी आप काम नहीं कर रहे, चुपचाप खड़े, तो वो भी अगर हम लोग डेली लाइफ एग्जाम्पल का बात करें तो उसमें भी वर्क आ जाता है, ठीक है। और उसके साथ साथ अगर आप कोई हेवी लोड लेके, कोई एक सर पे कुछ एक हेवी लोड ले लिया उसको लेके खड़े, तो भी एक तरह का वर्क हो जाता है। ये सब एग्जाम्पल डेली लाइफ का है। उसके साथ एक सौ सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है कि आप स्कूल जा रहे हो, स्कूल से वापस आ रहे हो, ठीक है, आठ घंटा छः घंटा आप स्कूल में अपना टाइम लगा रहे हो, वहाँ पढ़ने में लगा रहे हो, तो ये भी तो एक तरह का वर्क है। तो डेली लाइफ में ये सब वर्क का एग्जाम्पल हो जाता है, ठीक है। लेकिन साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन के वर्क की बात करें, जो वर्क होता है, अगर इसका हम साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन करें तो अभी मैंने जितना डेली लाइफ का एग्जाम्पल दिया, ये कुछ भी वर्क इसमें नहीं कहलाएगा, ये कुछ भी वर्क डन नहीं हुआ। वर्क डन का मतलब कि काम हुआ। तो ये जब भी अभी जितना मैंने एग्जाम्पल बताया, ये सब साइंस के हिसाब से, फिजिक्स के हिसाब से कोई भी वर्क डन का एग्जाम्पल नहीं होता है। तो आपने इतना खड़ा होकर काम भी किया, इतनी पढ़ाई भी कर लिया, पाँच घंटा बैठ के पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है, एक ही जगह बैठ के, तो क्या साइंस के हिसाब से आपने कोई वर्क किया? नहीं, आपने कोई भी वर्क नहीं किया, ठीक है। तो यही होता है यहाँ पे साइंटिफिक डिफिनेशन इसका थोड़ा चेंज हो जाता है। अब जैसे देखिए एक एग्जाम्पल मैं बताता हूँ। अगर एक कोई पत्थर है, ठीक है, इसको मैंने टेबल पे रखा, ओके, और इसको मैंने थोड़ा दूर खसका दिया, ठीक है, एक थोड़ा उसको डिस्प्लेसमेंट कर दिया, अपने पोजीशन से चेंज करके दूसरे जगह कर दिया। तो अगर आप लोग डेली लाइफ का एग्जाम्पल से अगर समझिएगा तो आपने कोई काम किया तो एक पत्थर था उसको एक जगह से उठा के दूसरे जगह कर दिया। लेकिन साइंटिफिक अगर डिफिनेशन की बात करें तो यहाँ पे वर्क हुआ, ठीक है। तो इस जगह पे अगर आपने एक पत्थर को एक टेबल पे एक जगह से दूसरे जगह अगर आपने घसका दिया तो यहाँ पे वर्क हुआ, ठीक है। जबकि आप डेली लाइफ में देख सकते हैं तो इसमें कोई ऐसा कोई खास तो आपने कुछ काम तो किया नहीं, एक पत्थर को एक जगह से दूसरे जगह पे खसका दिया, किसी बुक को एक जगह से दूसरे जगह पे खसका दिया, लेकिन यहाँ पे काम हुआ, ठीक है, इस सिचुएशन में काम हुआ, ठीक है। अब एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं कि कोई एक ट्रॉली जो होता है उसको ट्रॉली को आपने एक जगह से आपने फोर्स लगाया उस ट्रॉली को और उस ट्रॉली को एक जगह से दूसरे जगह लेके चले गए, तो इस सिचुएशन में भी वर्क हो रहा है, ठीक है। तो वर्क होने का जो साइंटिफिक डेफिनेशन है, ठीक है, इसमें दो चीज मैटर करती है। पहला चीज कि आपके द्वारा उसमें फोर्स लगाए, आपके द्वारा या किसी भी द्वारा कहीं से भी उसमें उस ऑब्जेक्ट में एक्सटर्नल फोर्स लगे और उसमें डिस्प्लेसमेंट हो जाए, वो अपना पोजीशन को चेंज कर, इनिशियल पोजीशन से कोई दूसरे पोजीशन पे चले जाए, नेक्स्ट पोजीशन पे चले जाए। तो अगर ये चीज किसी ऑब्जेक्ट में होता है तब हम कहेंगे यहाँ पे वर्क हुआ, साइंटिफिक डेफिनेशन कह रहे हैं। तो अब जैसे कि कोई एक बुक है, ठीक है, उसको आप लेके हाइट पे चले गए, आप अपने बुक को लेके छत पे चले गए, तो हाँ यहाँ पे वर्क डन होगा। क्यों होगा? क्योंकि आपने ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाया और उसको उसको डिस्प्लेसमेंट भी हुआ। तो ये जो दो कंडीशन अगर जहाँ पे मीट करेगी तो वहां पे वर्क डन इसको कहेंगे हम लोग साइंटिफिक डेफिनेशन के हिसाब से। तो सारे सिचुएशन में एक ट्रॉली को मूव करना, एक बुक को या फिर एक पत्थर को अपने टेबल पे एक जगह से दूसरे जगह ले जाना, चाहे एक बुक को अपने छत पे लेके जाना, अपने ग्राउंड फ्लोर से छत पे लेके जाना, ठीक है। तो इन सब सिचुएशन आप दो चीज देख रहे हैं कि इसमें फोर्स लग रहा है, फोर्स अप्लाई हो रहा है, एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई हो रहा है, भले वो आपके द्वारा हो या चाहे किसी भी माध्यम से हो, एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है और उसमें अगर डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, तो ये दो चीज अगर जहां पे भी होगी तो वहां पे हम लोग कहेंगे साइंटिफिकली यहाँ पे वर्क डन हो रहा है। ओके, तो यही मेन डेफिनेशन हो जाता है। अब जैसे मैंने शुरुआत में कुछ एग्जाम्पल बताया था, जैसे कि आपने अगर पाँच पाँच घंटे बैठ के एक जगह पे बुक पढ़ रहे हो, ठीक है, तो आप बैठ के एक जगह पे बुक पढ़ रहे हो तो साइंटिफिकली ये वर्क डन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? अब ये जो दो फैक्ट है इसमें कि इसमें फोर्स लगना चाहिए और उसमें डिस्प्लेसमेंट हो जाए। आप एक जगह बैठ के बुक पढ़ रहे हो तो इसमें आपका डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो रहा है? डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा है तो वर्क नहीं हो रहा है। ओके, भले ही आप पाँच घंटा पढ़ लो, आप थक जाओ पूरी तरह से, आपके द्वारा एनर्जी तो लगी रही है पूरी, लेकिन आपके द्वारा वर्क डन नहीं हो रहा है। ओके, अगर आप खिड़की से एक जगह से बाहर जाकर झाँक रहे हो, आपका तो पोजीशन तो चेंज हो नहीं रहा है, आप एक ही जगह बैठ के खिड़की से देख रहे हो, ठीक है, तो आप आप में यहाँ पे वर्क डन नहीं हो रहा है साइंटिफिकली। ओके, भले आपको लग रहा है कि आप कोई वर्क कर रहे हैं, लेकिन साइंटिफिकली यहाँ पे वर्क डन नहीं हो रहा है। अगर आप चुपचाप एक जगह पे खड़े हो तो आपके द्वारा फोर्स तो हो नहीं रहा, ना डिस्प्लेसमेंट हो रहा, तो वर्क डन नहीं हो रहा है। तो वही है, वर्क डन में सीधा सीधी यही पकड़ना है कि अगर उसमें फोर्स लग रहा है कि नहीं लग रहा है। अगर फोर्स लग रहा है उसके साथ साथ उसमें डिस्प्लेसमेंट भी होना चाहिए। अब जैसे इस एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, एक बड़ी से पत्थर है, ओके, उसमें आप फोर्स लगा रहे हो, आपके द्वारा तो फोर्स लग रहा है, लेकिन पत्थर इतना ज्यादा हेवी है कि वो अपने जगह से मूव भी नहीं हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे आपने फोर्स लगाया लेकिन डिस्प्लेसमेंट जीरो हो गया, तो आपके भले ही आप एक घंटे तक उसमें धक्का देते रहो, अगर वो मूव नहीं होती है तो यहाँ पे वर्क डन नहीं होगा, ठीक है, ये भी है। अब एक और एग्जाम्पल, जो स्कूल जाने वाला है, आप अब घर से स्कूल गए, ठीक है, स्कूल में पढ़ाई किए, वापस घर को आ गए, तो अब देखिए आपके द्वारा फोर्स तो लगा, ठीक है, आप स्कूल गए फिर वापस आए, फोर्स तो लगा, लेकिन आपका डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ? आप अपने कमरे से निकल के तैयार हुए, स्कूल गए, फिर घूम फिर के वापस अपने कमरे पे आ गए, आपका डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? जीरो हुआ। तो डिस्प्लेसमेंट जीरो तो खत्म, वर्क डन नहीं होगा, ठीक है। तो यही डेफिनेशन इसका हो जाता है। इसमें दो चीज, दो फैक्टर मेन इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपके द्वारा फोर्स लगाना चाहिए, लगना चाहिए, दूसरे, दूसरा चीज आप में डिस्प्लेसमेंट भी होना चाहिए। अगर ये दो चीज हो रहा है तो वर्क होगा, नहीं तो नहीं होगा। साइंटिफिकली, भले आप कॉमन लाइफ में, डेली लाइफ में आप इसको कुछ भी मान लें, लेकिन हम लोग यहाँ पे फिजिक्स पढ़ रहे हैं तो हम लोग साइंटिफिकली देखेंगे कि कहाँ पे वर्क डन हो रहा है, कहाँ पे वर्क डन नहीं हो रहा है। तो यही मेन इसका डिफरेंस हो जाता है कि फोर्स लगे साथ साथ डिस्प्लेसमेंट में, दोनों चीज होना चाहिए, तब यहाँ पे हम लोग इसको कहेंगे कि वर्क हुआ। Thank you very much. Video आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।